हालो एवरिवन माधूर्य और चैनल पर आप सबका स्वागत है तो आज मैं आपको एमराडरी स्टीच दिखाने वाली उसका नाम है वाइस स्टीच तो चले शुरू करें दिखें मैंने दो राउंड ड्राउ किया है बीच में एक राउंड ड्राउ किया है और सेंटर में पॉइंट किया है तो इसको अब शुरू करेंगे तो यहां से लेना है और दूसरा वी जैसा ड्रॉ करना है वी शेप ड्रॉ करना है पूरी तरह से तो ये वी से नीचे जाना है इस तरह से देखो वी शेप आएगा इस तरह से फिर ये सेंटर में जाना है वापस यहां से निकालना है उसी वाय से निकालना है और दूसरी वाय में सेंटर में आना है इसी तरह से सेंटर में आना है और बीच में जाना है इसी तरह से पूरा राउंड ठेली करना है देखिए इसी तरह आगे आगे जाना है जा से वाय शुरू होता है वहां पी डालना है देखिए आप इसके लिए कोई भी थ्रेड यूज कर सकते है आंकर थ्रेड जैसे कि मैंने ये आंकर थ्रेड यूज किया है दूसरा कलर यलो कलर यूज करूंगी आप कोई भी कॉटन थ्रेड भी ले सकते हैं जो भी घर में अवे लेबल है वह त्रेड आप ले सकते हैं देखिए हमारा पूरा राउंड रड़ी हो गया हम यलो कलर लेंगे अभी जो मेक्स जो करना है इसके बीच में लेना और इसके बीच में लेना और नीचे में ये दोनों के बीच में लेना इस तरह से ये राओन कम्प्लेट करना है ये सेंटर में लेना है और इधर से सेंटर लेना है और बीच का ये सेंटर लेना है देखवे जे ये बीच का सेंटर ये दोनों लाइन के बीच में इसी तरा और पिर सेंटर में डालना और नेक्स्ट येलो में लेना है स्टार्टिंग येलो से करना है येलो वाई के पास से और दूसरा ये एम्टी बॉक ब्लॉक वहां से लेना है और फिर सेंटर में जाना है इसी तरह से फिर अब बीच में जाना है वापस येलो कलर से स्टार्ट करना है फिर बीच में जाना है इसी तरह से को कम्प्लूट करना है देखिए यहां तक हम आगए लास्ट है ये येलो और ये येलो इसी तरह से हमको हमारी स्टीच कम्प्लीट हो जाएंगे देखिए कैसे लग रहा ये आपको बेटशिट के उपर बना सकते है साड़ी के उपर प्लेइन साड़ी के उपर बना सकते है ब्लाउज के बार्डर में बना सकते है छोटी छोटे रौंड और इसी तरह से यह कंपलेट करना है आपको पसंद है साइड में यह स्टिक्ट डाल सकते हैं और बीच में भी आप पर्स वगेरे भी लगा सकते हैं या तो फिर एक त्रेंच डालेंगे यहाँ पर्स डाल सकते हैं झाल झाल